स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PROVEKAR पर। दोस्तों जैसा कि हम आपको बता दें, आप इस वीडियो में यही देख के आए होंगे कि हमारे जो UPTET में नंबर आए थे 2021 जो परीक्षा हुई थी, तब से कोई खैर पेपर भी नहीं हुआ है, है ना। तो हमारे जो नंबर आए हुए थे ये 136 थे, ठीक है। 8 अप्रैल 2022 ये क्या है, रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था इस दिन, है ना। तो मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि किस प्रकार से तैयारी किए थे, क्या कुछ था, वो सारी चीज़ें इसमें बताएंगे। आप भी इतने नंबर ला सकते हैं, अगर किसी का आज तक पास नहीं हुआ है उसको भी मैं सारी चीज़ें बताऊंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ ये बताऊंगा कि हमारा जो ऐप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, अगर आप इन दोनों को ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे वहाँ से आपको फ्री में मैं पीडीएफ नोट्स दूंगा, उसका कोई चार्ज नहीं लूँगा। साथ ही साथ जो हमारा टेलीग्राम होगा वहाँ से हमारी क्लासों का लिंक मिलेगा। जिस चैनल पर आप वीडियो देख रहे हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। तो अब मैं बात करूंगा कि किस प्रकार से इतने नंबर आए थे। ज़्यादा नंबर नहीं है, हमसे ज़्यादा भी कई लोग लाए होंगे। होता क्या है कि हमारा काम, हम एक टीचर हैं, आपको बता दें कई सालों से पढ़ा रहे हैं, लगभग छः सात साल से। तो सारे सब्जेक्ट नहीं सही हो सकते हैं, जिन पर ज़्यादा फोकस रहता है वो सब्जेक्ट ज़्यादा सही होते हैं और समय भी नहीं मिल पाता इतना कि जो पढ़ाई करें। अगर थोड़ा पढ़ाई किया जाए इस बेस से कि हमको भी ज़्यादा नंबर लाने, तो यही 136 146 भी हो सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। आप लोग क्या हैं, स्टूडेंट हैं तो आप पढ़ाई करते हैं, आप हर सब्जेक्ट उतने ही तन मन धन से पढ़ते हैं, तो इसलिए आप 136 प्लस भी ला सकते हैं और कई स्टूडेंट लाए भी होंगे। अब खैर हम इतने पे ही डिस्कस करेंगे कि कैसे लाए, क्या पढ़ा। मैं आपको बता दूं, मैंने पूरे UPTET में अगर किताबों की नाम लें, नाम लूँ किताबों का, तो सिर्फ और सिर्फ यूथ और अरिहंत के अलावा कोई भी हमने पुस्तक नहीं पढ़ी थी जब 2021 में एग्ज़ाम हुआ था, पहली बात। दूसरी चीज़, खैर उस टाइम हम पढ़ा रहे थे तो पढ़ाने से अच्छा अध्ययन हो जाता है, लेकिन अगर किताब की बात करें, पढ़ाने में भी हमने यूथ और अरिहंत और हिंदी में अगर बात कर दें, सिर्फ और सिर्फ हिंदी में हमने लूसेंट और नालंदा दो बुक, और मैथ की अगर बात कर दें तो आर एस अग्रवाल, इसके अलावा सारी बुक यूथ की थी और अरिहंत की थी। इन बुकों का चयन किया। अगर आप कहीं नोट करना चाहें तो नाम नोट कर लेना। अरे आर एस अग्रवाल से मैथ पढ़ा, इसके साथ साथ यूथ की बुक से सी डी पी हो गया और ई वी एस हो गया, ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस की, उनसे पढ़ा भी। हिंदी की बात करें तो हिंदी का लूसेंट भी था, नालंदा भी था, तो कभी-कभी उससे भी कुछ चीज़ें पढ़ लेता था और पढ़ाता तो खैर डेली ही था। तो इसके साथ साथ अब देखो, मैं एक चीज़ आपको और बता दूं कि आपको किस प्रकार से तैयारी करनी रहती है। कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनका मैथ वीक होता है, नहीं आता है, तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना रहता है। जैसे सी डी पी हो गया, ई वी एस हो गया, हिंदी हो गया, इन चीज़ों को अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तब भी नब्बे नंबर का हो जाता है। और इंग्लिश संस्कृत से एक तीस, एक सौ बीस, एक सौ बीस को भी अगर आप अच्छे से तैयार करते हैं तो लगभग नब्बे प्लस नंबर बन जाते हैं। अगर आप डेली अब देखो रूटीन क्या होना चाहिए, जैसे UPTET में क्या है कि अभी समय काफ़ी है, आप एक डेढ़ दो महीने के अंदर पहले सिलेबस को कंप्लीट करिए। सबसे पहले आप देखिए कि मैथ में कौन-कौन से चैप्टर आएंगे, आप एक पेज में सारे चैप्टर मैथ के लिखिए, एक कॉलम में हिंदी के लिखिए, ईवीएस के लिखिए, सीडीपी, संस्कृत या इंग्लिश के लिखिए। फिर आप ये देखिए कि इसमें से कौन-कौन से चैप्टर आपको अच्छे से आते हैं, उनको टिक कर दीजिए। इसके बाद में जो आपको अच्छे से नहीं आते हैं उनको पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत, जो अच्छे से आते हैं ऐसा नहीं उनको नहीं पढ़ना, उनको भी पढ़ना। इसके बावजूद भी आप पढ़ने के बाद में जब डेढ़ दो महीने के अंदर सिलेबस को कंप्लीट कर लेंगे, ऐसा नहीं है कि कहीं चैनल पर प्रैक्टिस करा रहे हैं आपको ये लगे यार अब ये तो थ्योरी पढ़ा रहे हैं, ये तो हमको सब आता है। समस्या यहीं आती है, तभी बच्चे ज़्यादा फेल होते हैं। अरे भाई, अगर आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है तब आप प्रैक्टिस करिए। अगर आपका सिलेबस ही कंप्लीट नहीं है और आप प्रैक्टिस कर रहे हैं डेली तो इतना वो नहीं होगा। प्रैक्टिस में क्या होता है कि गिने चुने अगर वही क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं उसमें सारे क्वेश्चन नहीं हो पाते हैं। अगर कोई टीचर प्रैक्टिस करा रहा है, एक क्वेश्चन को इतना डीपली नहीं बताता, एक दो चीज़ें उससे जुड़ी हुई बता देता है और कहीं तीसरी दो चीज़ें बताई तीसरी चीज़ पेपर में आ गई, फिर क्या करेंगे। यही सारी चीज़ें आपको पहले प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करने से पहले सिलेबस को कंप्लीट करना है। फिर आपके पास जितना भी समय हो, दो महीने तीन महीने, जब तक UPTET आए तब तक आप प्रैक्टिस करिए। बार बार उन्हीं चीज़ों को करिए जो आपने कर लिया और फिर से आप उन्हीं चीज़ों को करिए। आप एक बुक ले लीजिए, उसको इस प्रकार से पढ़िए, तीन बार चार बार जितना पढ़ पाएँ उतना पढ़िए। गारंटी है हमारी कि आप भी अच्छा स्कोर करेंगे और अच्छे नंबर से पास भी हो जाएंगे। पास तभी अच्छे नंबर से हो सकते हैं जब एक बुक को कई बार पढ़ा जाए। आजकल लेकिन ऐसा नहीं होता है, बच्चे बुक ले लेते हैं, नहीं पढ़ते हैं। यूट्यूब से अगर पढ़ रहे हैं तो बुक को खोल के भी नहीं देखते हैं। लेकिन अगर अच्छे नंबर लाने हैं तो एक बुक को जब तक आप चार छः बार नहीं पढ़ लेंगे अच्छे से, तब तक अच्छे नंबर नहीं आ सकते। आप चाहें किसी भी बच्चे से पूछ लेना, जो भी कहीं सिलेक्ट हुआ हो या कुछ हुआ हो, तो उसने एक बुक को यानी एक किताब को चार से छः बार कम से कम मिनिमम पढ़ा होगा। मिनिमम बात करें तो दो तीन बार तो पढ़ा ही होगा, मैक्सिमम चार पाँच बार, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, ऐसा नहीं है कि तुक्का लगा के एग्जाम पास हो जाए। तुक्का लगाना, ट्रिक भी, सारी चीज़ें भी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले क्या है, सिलेबस आपका तैयार होना चाहिए। बिना सिलेबस के कुछ नहीं हो सकता। यूथ की बुक इसलिए हम आपको बताएं क्योंकि उसमें क्या रहता है, व्याख्या रहती है, ऑप्शन गलत रहेंगे लेकिन व्याख्या सही रहेगा। तो आप ऑप्शन पे मत जाइएगा। अगर आपको लगे कि इसका आंसर हमको गलत लग रहा है तो व्याख्या पढ़ लीजिए, आंसर अपना अलग दूसरा कर लीजिए, टिक कर लीजिए। क्योंकि उसमें क्या, सारी बुकों में क्या रहता है, जिसमें व्याख्या नहीं होती है उसमें आंसर गलत रहते हैं ऑप्शन, और हमको क्या लगता है पता नहीं चलता है, फिर हम लोग वही याद कर लेते हैं, पेपर में गलत हो जाता है। इसलिए ऐसी बुक लीजिए जिसमें एक्सप्लेनेशन हो, जिसको आप देखकर पता कर पाएँ कि चलो ऑप्शन गलत लिखा हुआ है लेकिन व्याख्या में सही लिखा हुआ है, है ना। व्याख्या गलत नहीं लिखी होगी, ऑप्शन गलत हो सकता है। तो इसलिए इस प्रकार से आपको अच्छे से तैयारी करनी है। कोई भी बुक लें उसको दो से चार बार पढ़ें। जब आप दो चार बार पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, ये गारंटी हमारी, और पेपर भी अच्छे नंबर से पास हो जाएगा।
वरना क्या है, फिर आप लोग आगे समझते हैं पढ़ाई का ही महत्व तो है, पढ़ाई नहीं करेंगे तो फिर कुछ नहीं हो सकता है ना। इस वीडियो में यही सारी चीज़ें बताने आए थे। अच्छे से तैयारी करनी है, कोई भी दिक्कत नहीं। और पेपर जो है कब आएगा, UPTET जो है इसका मूल मंत्र क्या है, इसको पास करने के तरीके और क्या होंगे वो हम आपको बताएंगे। आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, वो सारी चीज़ें आप जब हमारी क्लासों में आएंगे दिन प्रतिदिन चीज़ों को हम बताएंगे विधिवत ट्रिक से कि कैसे किसको याद किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। क्या क्या पढ़ना रहेगा इस चीज़ का भी एक हम वीडियो बनाएंगे, उसमें बताएंगे कि क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे, सारी चीज़ें कैसे पढ़ना रहेगा, आपको याद नहीं होता होगा वो भी बताएंगे, ठीक हो, ठीक है भाई। तो इस प्रकार से आप तैयारी कैसे करेंगे, आपको सारी चीज़ें डेली क्लास में एक दो मिनट आपको बताया करूँगा, कोई भी क्लास हुआ करेगी कि आप कैसे पढ़ें क्या करें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।